नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने PVR study में। ये आप देख रहे हैं जीरो लेवल मैथ यानी कि क्लास 8 की मैथ, जिसमें आप देख रहे हैं ये क्लास नंबर कौन सी है आज 32, क्लास नंबर 32, 32 नंबर क्लास आप देख रहे हैं। सुबह के 5 बजे ये लाइव होता है daily PVR study Allahabad channel पर और PVR study group channel पर शाम को 7:30 बजे से, PVR study के ऑफिशियल फेसबुक पेज पर दोपहर 11 बजे से और भी बहुत सारे समय अलग अलग प्लेटफॉर्म पर हैं और सेम टू सेम क्लास आप देख सकते हैं। चलिए, हम सब पढ़ रहे थे क्लास 8 की मैथ, जिसमें एक्सरसाइज 5 का सी चल रहा था। एक्सरसाइज 5 का सी मतलब हम सब फैक्टर निकालना सीख रहे थे, आइडेंटिटी और इक्वेशन के बारे में सीख लिए, फैक्टर निकालना सीख रहे थे, गुणनखंड करना। ये देखिए एक सर्वसमिका दी गई है 4x² plus 12xy plus 9y² के गुणनखंड करें, ठीक ना। तो ये जो गुणनखंड आपके सामने दिया गया है ये अभ्यास 5CD का है, इसी में से ध्यान से देखिए कैसे करेंगे। साथियों इसके दो तरीके होते हैं, एक तो आप सर्वसमिका लगा सकते हो, दूसरा आप बीच वाले पद को तोड़ करके कर सकते हो। तो हमने क्या किया है, बीच वाले पद को तोड़ने की कोशिश किया है। बीच में 12 है ना, तो 12 को हमने क्या किया, 6 में 6 दो पार्ट कर दिया, 6 में 6 जोड़ोगे 12 हो जाएगा। और हाँ, यहाँ पर एक कंडीशन ये भी होती है कि जो बीच वाला पार्ट तोड़े हो उसका अगर गुणा करोगे तो इसके बराबर आना चाहिए। बराबर कैसे, देखिए यहाँ गुणांक 4 है ना, तो 4 नवाई 36, मतलब इसका पहले वाले पद का गुणा लास्ट वाले में कर लोगे और लास्ट वाले में करने के बाद क्या करोगे पता है, इसका गुणा करके देखोगे जो भी आएगा उतना गुणा करने पर आना चाहिए। मतलब 4 नवाई 36, तो आप बीच वाला पद ऐसा तोड़ोगे कि गुणा करने पर 36 आए और जोड़ने पर 12 आए। तो देखो हो गया, 6 का 6 में करोगे 36, 6 के 6 में जोड़ोगे 12, तो ये मैंने 12 की जगह पे लिख दिया। x और y वैसे लिख दिया साइड में जैसे था, कुछ नहीं किया उसमें। अब ये 4x² ऐसे लिख लिया, प्लस ऐसे लगा दिया और 6 का मल्टीपल xy में किया, तो 6 का मल्टीपल इसमें किया तो 6xy, बीच में प्लस था वैसे लगा दिया, इस 6 का मल्टीपल इसमें किया तो ये 6xy हो गया और प्लस ये 9y² वैसे लिख दिया। अब कॉमन करते हैं, दूसरी लाइन में कॉमन लिया, 4x² plus 6y में xy में आप देखो तो कॉमन क्या है, पहला नंबर तो इसमें x है दोनों में, y तो नहीं है, x है, मैंने x common ले लिया। 4 और 6 में अगर कॉमन देखो तो 2 है, 2 से 4 भी कट जाएगा, 2 से 6 भी कट जाएगा, तो हमने 2 भी कॉमन ले लिया। तो इसमें 2 कॉमन लिया तो 2 बचा और x एक निकाल लिया, चूँकि 2x था स्क्वायर है तो 2x है, तो एक x भी बचा और प्लस ये x निकल गया, y बचा अकेले और 3 बचा।
बात समझ में आई नहीं आई तो जीरो लेवल मैथ का शुरू वाला पार्ट देखिए, वहां पे समझ में आएगा, कमेंट करके बताइए। उसी तरह का इसमें y है दोनों में, तो y common हो गया और 3 कॉमन हो गया 6 और 9 में, तो ये इतना बचा। अब जो दो बार बचा है उसको ऐसे लिख लिया जो दोनों जगह बचा था, बाकी जो कॉमन था 2x और ये प्लस 3y यहाँ लिख दिया। ये हो गए इसके गुणनखंड। ये तो है साथियों पहला तरीका आपका मध्य पद को तोड़कर गुणनखंड करने का। इसमें एक दूसरा और भी बहुत अच्छा तरीका है, वो क्या है? वो है सर्वसमिका का प्रयोग करके। सर्वसमिका का प्रयोग करके कैसे करते हैं दूसरा देखिए, वो भी देख लीजिए जल्दी से। पहले पद का हम लोग तोड़ते हैं, ये स्क्वायर कर सकते हैं ना, बीच में प्लस था प्लस लगा दो। लास्ट वाले पद को देखिए, इसको 3y का स्क्वायर कर सकते हैं, बोलो कर सकते हैं कि नहीं? पहले पद और अंतिम पद का हमने क्या किया, स्क्वायर कर दिया। अब आपने ये सर्वसमिका तो पढ़ा होगा, a का स्क्वायर प्लस 2ab और प्लस b का स्क्वायर, जानते हो ना a plus B का होल स्क्वायर होता है, होता है ना। देखो a का स्क्वायर मिल गया और b का स्क्वायर मिल गया, हमें इसी फॉर्म में इसको बनाना है। तो बीच में 2ab है, देखिए 2ab के रूप का चलता है कि नहीं। 2a, a की जगह पर है 2x और b की जगह पर है 3y। गुणा करके देखो सब बराबर आ रहा है कि नहीं। 2 दूना ये 4x square आ जाएगा, ये 2 दूना 4 3 12xy और ये 3 3 का 9y square, सब सही बैठ रहा है एकदम। तो लास्ट में a और प्लस b का होल स्क्वायर हो जाता है। A की जगह पर 2x और b की जगह पर 3y, इसका होल स्क्वायर। ये दो बार है इसलिए क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर का मतलब ये दो बार है, तो इसको आप दो बार अलग अलग लिख दो, ठीक ना। क्या करेंगे, अलग अलग लिख देंगे, बस हो गया आपका, ये आ गया। ये दूसरा तरीका था, बताइएगा कमेंट करके कैसे लगा ये दूसरा मेथड। तो ये हो गया गुणनखंड, आपने देख लिया। अब इसके बाद हम कुछ और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टाइप में, ध्यान देना आगे क्या है उसको भी देख लेना इसी में। हाँ, तो ये हो गया आपका गुणनखंड 4x² plus 12xy वाला। इसके पहले हमने पिछली क्लास में देख लिया, उसमें थोड़ा आवाज़ कम थी तो कुछ ज़्यादा नहीं था उसमें फ़िलहाल। वैसे आप चाहोगे तो देख लेते हो, सीख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
इसी टाइप का एक और दे दे रहे हैं, उसको भी कर लेना। गुणनखंड करना है, कुछ खुद से भी कोशिश करिए तभी पल्ला मतलब पढ़ने वाला है। 49x का स्क्वायर प्लस माइनस वाला था ना, ये माइनस लिख लो आप लोग, 56x और प्लस 16, इसके गुणनखंड करने हैं, कर लेना, ठीक ना। होमवर्क है आप लोगों के लिए ये क्या है, होमवर्क है। आप जानते हो ना आज डेट है कितना, 3 नवंबर 2019 है ना, संडे का दिन है ये आज के लिए फ़िलहाल। तो इस तरह के और भी कोई क्वेश्चन हो तो आप कर सकते हो। नेक्स्ट एक्सरसाइज में चलते हैं, 5 का ई, 5 का सी हम लोग ख़त्म कर लिए हैं, डी भी ख़त्म कर लिए हैं, अब 5 के ई में चलेंगे, ठीक ना। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें, तुरंत कर लें, जिससे कि आपको सभी अपडेट मिल सके। तो साथियों एक्सरसाइज 5 का ई, पहला सवाल है गुणनखंड करने हैं, ए का स्क्वायर माइनस 4। थोड़ा सा अलग तरीके के सवाल आ गए, लेकिन बहुत छोटे छोटे हैं, ये बच्चे हैं अभी। देखिए कैसे करेंगे। इसमें हम फॉर्मूला लगाते हैं जिसे सर्वसमिका बोलते हैं, वो क्या है, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर इक्वल होता है ए माइनस बी और ए प्लस बी। बस इसी में चलते हैं। देखो ए का स्क्वायर है और 4 को हम लिख सकते हैं 2 का स्क्वायर। इस तरह से आपका फार्मूला बन गया उधर वाला, ए माइनस बी और ए प्लस बी, बी की जगह पर 2। ये देखो दो दोनों अलग अलग लिखा है ना, एक जैसे लिख लो जी। हो गया उत्तर, गुणनखंड हो गया। दूसरा एक मैं आपको दे दे रहा हूँ होमवर्क, इसी तरह का करना खुद से, वो क्या है, x का स्क्वायर माइनस 9। तीसरा होमवर्क लिख लो, y का स्क्वायर माइनस 16। ये होमवर्क ना करोगे ना तो फिर कुछ होने वाला नहीं है, खुद से ट्राई करना, कोशिश करना, प्रैक्टिस करना। चलिए आगे चलते हैं। ये तो सीधे सीधे सवाल थे, कहते हैं ना जब सीधी सीधी पतंग उड़ानी हो तो सब उड़ा लेते हैं, लेकिन कुछ पतंग जो है उलझी हुई होती हैं तो उनको कैसे उड़ाते हैं। पांचवा नंबर सवाल है इसी एक्सरसाइज का, ये उलझा हुआ है, 18x का स्क्वायर माइनस 2x का स्क्वायर बटा 9।
ये आसान है लेकिन थोड़ा सा इसको अभी क्या करना है, सीधा करना है, सीधा करके इसको आगे बढ़ाना है। साथियों यहाँ पर अगर आप वर्ग करना चाहो तो 18 जो है वो किसी भी संख्या का वर्ग नहीं होता है, कि होता है? नहीं होता है। जैसे अगर हम 9 को बोलें तो 3 का स्क्वायर कर सकते हैं, और अगर स्क्वायर हो जाए तो काम बन जाए, ये स्क्वायर नहीं होगा। 18 किसी का भी स्क्वायर नहीं है। इसमें हम कॉमन ले सकते हैं, अगर आप ध्यान दो तो 2 कॉमन ले लो, ऊपर बचेगा 9 बटा एक्स का स्क्वायर, ऊपर अगर इसमें से 2 कॉमन निकाल लोगे तो केवल x बचेगा। ये देखो इतना हो गया फाइनल में। बात समझ में आई ना? ठीक, अब क्या होगा, बन गया आपका, ये 2 बाहर निकाल लो कॉमन, 9 को आप लिख सकते हो 3 का स्क्वायर, नीचे x का स्क्वायर था वैसे लिख लो, माइनस x का स्क्वायर, नीचे जो 9 है उसको क्या करोगे, 3 का स्क्वायर। बस हो गया इतना। आगे बढ़े, देखिए a का स्क्वायर बन गया और b का स्क्वायर भी बन गया। इसको आप एक लाइन में लिख लो, एक लाइन में कैसे, 2 इंटू 3 बटा ये यक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, माइनस यक्स बटा 3 का ये होल स्क्वायर। ठीक, बात समझ में आई ना? इतना हो गया। आगे देखना, a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, a की जगह पर 3 बटा एक्स और b की जगह पर x बटा 3, तो 2 तो बाहर लिख लो ऐसे ही, a plus B और a minus B बनेगा, यानी कि 3 बटा यक्स माइनस यक्स बटा 3, ये एक बन गया, और दूसरा का बनेगा 3 बटा यक्स और धन यक्स बटा 3। बस ये गुणनखंड हो गए, इनके आंसर आ गए, इसमें कुछ नहीं करना। छाप लो जल्दी से। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती ना, बार बार बोलते रहते हैं ना, तो बस आप उसी तर्ज पे चलते रहो। कुछ लोगों के सवाल होते हैं कि सर आप जीरो लेवल ही काहे पढ़ाते हैं, आखिर कंपटीशन वाला काहे नहीं पढ़ाते हैं। कुछ हमारे स्टूडेंट्स जो हैं वो व्यंग भी करते हैं कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होगी, लेकिन जीरो लेवल ही पढ़ के बेड़ा पार नहीं होगी, है ना। <clears throat> बहुत मज़ा आता है सुनने में।
लेकिन उनको बता दें प्रिय मित्रों, आपसे ये एक बात बताना चाहते हैं कि 1,18,000 कैसे लिखते हैं, ऐसे तो लिखते हैं। 1,18,000 स्टूडेंट इस समय PVR study Allahabad channel पर है 3 नवंबर 2019 की अपडेट तक। उसमें से 90,000 लगभग जीरो लेवल मैथ पढ़ने के लिए जुड़े हैं। 90,000 स्टूडेंट यही पढ़ना चाहते हैं। बाकी के जो बच रहे हैं 18 10 28,000, वो 28,000 कंपटीशन वाली चाहते हैं। तो ये बताइए हम 90,000 वालों को देखें कि 28,000 वालों को देखें, आप बताइए। तो यही रीजन है, ये जीरो लेवल के ज़्यादा क्लास होती हैं, इसका ज़्यादा महत्व होता है। बात समझ रहे हो ना? और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि जीरो लेवल ये क्लास यूट्यूब पर आपको हर जगह नहीं मिलती है। कुछ ही लोग ऐसे हैं जो आपको ये क्लास उपलब्ध करवाते हैं, नाम मात्र के हैं बस। उसमें PVR study एक मुख्य भूमिका निभाता है। तो एक यूनिक बना रहना है। यूनिक मतलब जानते हो ना, अलग थोड़ा सा सबसे। बाकी कंपटीशन वाली क्लास भी बहुत ही मज़ेदार होती है, आसान होती है, लेकिन उसमें रीज़न है कुछ कि बहुत से चैनल हैं, इंस्टीट्यूट हैं जो आपको वो ऑलरेडी दे रहे हैं, तो आप वहाँ से उसको ले रहे हो ना। चलिए अगला एक सवाल है इसी में गुणनखंड में, a plus B का whole square minus a minus b का होल स्क्वायर के क्या करना है, इनके गुणनखंड। ध्यान देना, इनके गुणनखंड आप करोगे 4ab आएगा। कैसे आएगा देखना। देखिए मित्रों, इसमें बात क्या है, ये a square minus b square दो फार्मूला एक में लग रहा है, जुड़ रहा है, लेकिन ऐसा है नहीं। यहाँ पर आप लिखोगे माना a plus B बराबर p और a minus B बराबर q, तो ये हो जाएगा p का स्क्वायर माइनस q का स्क्वायर। बोलो हो जाएगा कि नहीं? और इसको आप कर सकते हो p minus Q और इसको आप कर सकते हो p plus Q, कर सकते हो ना। P और Q के मान रख दीजिए, आंसर आपके सामने आ गया दौड़ के। P का मान है a plus B और फिर माइनस Q का मान है a minus B. ये अभी सिर्फ और सिर्फ इतने का मान है, ध्यान देना, पूरे का नहीं है, उधर वाले का। इसको एक कोष्ठक में लिख लो, अलग बंद कर लो। अब इधर वाले में चलते हैं, a का मान है p का मान है a plus B और q का मान है a minus B. इनको हल करना है, अब समझ में आएगा।
कोष्ठक खोलोगे a plus b minus a और ये धन b हो जाएगा, क्योंकि ब्रैकेट खुलेगा तो अंदर के चिन्ह बदल जाएंगे, और ये हो जाएगा वैसे a plus b plus a minus b, इसमें कुछ ना बदलेगा। आप गौर करोगे तो a plus minus a cut जाएगा, ये 2b बचेगा, इसमें b cut जाएगा और 2a बचेगा। दोनों को गुणा कर लोगे तो 4ab बचेगा। यही आपका उत्तर कहलाएगा। छाप लीजिए जल्दी से, है तो बहुत आसान लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला है, है ना मज़ेदार। चलिए लिख लिए हो तो आगे बढ़ते हैं। लिख लिए ना, बताना कैसे लगा आपको, कमेंट करना, ठीक ना। चलिए अब इसमें आप कुछ होमवर्क लिखिए, कुछ होमवर्क लिखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला है x का स्क्वायर माइनस 121, ये होमवर्क है, घर से करना। दूसरा है x का क्यूब माइनस 121 x। तीसरा होमवर्क है 4a का स्क्वायर माइनस 9/4 a का स्क्वायर। नीचे देखना क्या है, a का स्क्वायर। डी वाला है a का स्क्वायर माइनस 49 b का स्क्वायर। और ई वाला क्या है, a का स्क्वायर माइनस 4। एफ वाला है a का स्क्वायर माइनस 625। ये होमवर्क है, आप घर से करना इसको, ठीक है। कोई सवाल है तो आप उसे कमेंट कर सकते हो, निसंकोच पूछ सकते हो, लेकिन हाँ देखना जरूर इसको घर पर। इसके बाद अगला हम 5 का एफ पढ़ेंगे साथियों। 5 का एफ इस 5 वाले सिस्टम का लास्ट चैप्टर है, ठीक है, लास्ट है तो इसको भी हम ख़त्म कर देते हैं, काहे लिए इसमें लफड़ा रहे। चलिए 5 का एफ शुरू करते हैं, इसी में ख़त्म कर देते हैं इसको। मन तो था कि अलग से करेंगे लेकिन जाने दो इसी में। 5 का एफ, इसमें क्या कह रहा है, कह रहा कि दो पूर्णांक ए और बी ऐसे ज्ञात कीजिए कि दो पूर्णांक ए और बी ऐसे ज्ञात कीजिए कि ए प्लस बी बराबर, देखिए साथियों बहुत अजीब सा सवाल है ये, बड़ा अजीबो गजीब सवाल है। दो पूर्णांक ए और बी ऐसे ज्ञात कीजिए कि ए प्लस बी बराबर 8 और ए इंटू बी बराबर 15 हो।
मतलब कोई ऐसी दो गिनती ज्ञात कीजिए जिनको अगर जोड़ें तो 8 आए और अगर गुणा करें तो 15 आए। वैसे तो आप सोच के बता दोगे, लेकिन उनको निकाल के दिखाइए। ऐसे कहने से नहीं मतलब कि मान लो मैं बता दिया 5 और 3 हो गया, 5 में 3 जोड़ा 8 हो गया, 5 का 3 में गुणा किया 15 हो गया, तो उत्तर हो गया 5 और 3। उत्तर तो हो गया, लेकिन आया कैसे? <clears throat> आपने पढ़ा होगा जब समीकरण के मूल दिए गए हों तो उनका समीकरण निकालना, पढ़ा था ना द्विघात समीकरण में। देखिए चलिए लिखते हैं सूत्र, x square minus ये alpha plus beta into x और अल्फा इंटू बीटा, ये आपने पढ़ा था ना, पढ़ा था, बराबर 0। इसका प्रयोग आप यहाँ पर कर सकते हो निकालने के लिए इन पूर्णांकों को, ठीक ना। चलिए इनमें आप मान रख करके इसको कर सकते हो। देखिए जहाँ पर अल्फा प्लस बीटा लिखा है ना, इसको आप a plus B भी लिख सकते हो, a into B. ये अल्फा बीटा लिखा गया आपको समझने के लिए, एक अल्फा बीटा को एक मानक माना गया बस। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान दीजिए तो आपके समझ में आएगा कि x का square minus alpha plus beta मतलब a plus B, क्या दिया है, 8 दिया, इसको रख दो x और ये a plus a into b यानी अल्फा इंटू बीटा, ये 15 दिया है, बराबर 0। इसके गुणनखंड कर लीजिए, जो आएगा वो उत्तर हो जाएगा। आप जानते हो गुणा करने पर 15 आए, जोड़ने पर 8 आए, कोई ऐसी दो गिनती बताइए, तो वो हो जाएगा 5 धन 3, 5 का 3 में जोड़ोगे तो 8 हो जाएगा, गुणा करोगे तो 15 हो जाएगा, और ये x plus 15 बराबर 0। यहाँ से आप इसको हल करते जाओ सारे नियम धर्म के साथ साथ, x का स्क्वायर माइनस ये 5x minus 3x धन 15 बराबर 0। हल करोगे इसमें x common हो जाएगा, x minus 5 minus 3 common लोगे, x minus 5 बराबर 0, x minus 3 और x minus 5 बराबर 0 आएगा। इतना बात पल्ले पड़ रही ना। अब आगे क्या करोगे, आगे कह रहा था कि दो ऐसे व्यंजक ज्ञात कीजिए ना, पूर्णांक ज्ञात कीजिए, तो एक एक को बराबर करोगे। यहाँ पर लिखोगे यदि x minus 3 बराबर 0 तो x बराबर 3, और अगला यदि x minus 5 बराबर 0 तो x बराबर 5। अतः वो दोनों व्यंजक क्या आ रहे हैं, 3 और 5 आया ना, अतः यक्स बराबर 3, 5, ये उत्तर हो गया। यही तो कह रहा था ना कि ऐसे दो व्यंजक ज्ञात कीजिए। अब ट्राई भी कर लो सही है कि गलत है। a plus B करने पर 8 आए, मतलब दोनों को जोड़ने पर 8 आए, 5 में 3 को जोड़ो, 3 में 5 को जोड़ो, 8 आएगा। a into B करने पर 15 आए, ऐसा कहा गया था, 5 में 3 को गुणा करो 15 हो जाएगा। लिख लीजिए, ये हो चुका है पहला, जल्दी करें, हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसमें अगर हमें दूसरा कोई सवाल कहा जाए तो हम उसे कर सकते हैं आसानी से। जैसे इसी में का मैं 10वां कर दे रहा हूँ, माइनस में है, a plus B बराबर -7 और a into B बराबर है 10। वो कौन से ऐसी दो संख्याएं होंगी जिनको इस तरह से लिखा जा सकता है। इसे आप अल्फा बीटा मत लिखो, कंफ्यूज हो रहा हो तो। ये एक प्रकार से मानक रूप में मैंने लिखा था बस, आप इसको a और b लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। ये -7 है और ये क्या है, 10 है, यही तो है। चलिए अब देखना, सूत्र लगा दीजिए, यक्स का square minus a plus b आप लिख लो, x into यहाँ पर प्लस होगा a into B, ये b लिख लो यार, b ये बराबर 0 कर लीजिए, जिससे आप लास्ट में निकाल सको, है ना, x और y के मान निकाल सको, सॉरी मतलब a और b के, जो भी है। तो मान रख दीजिए इसी में, x का square minus a plus b का मान -7 है, तो ये -7 हो गया इंटू यक्स धन इसका मान 10 है बराबर 0। हल करोगे ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 7x और ये प्लस 10 बराबर 0। गुणा करने पर 10 आए, जोड़ने पर 7 आए, बताओ दो अंक, 5 में 2 जोड़ोगे 7 आएगा, गुणा करोगे तो 10 हो जाएगा, ये हो गया। कॉमन निकाल लोगे, कॉमन जानते हो ना, इसमें दोनों में कॉमन लोगे, इसमें दोनों में यक्स कॉमन लोगे, यक्स प्लस 5 बचेगा, इसमें प्लस 2 कॉमन लोगे तो यक्स प्लस 5 बचेगा, है ना। अब क्या होगा, यक्स प्लस 5 और यक्स प्लस 2, ये दोनों हो गए ना इतना बराबर बराबर। मैंने 0 लिखा था काहे लिए, इसीलिए तो लिखा था। तो यदि यक्स बराबर अभी जैसे पिछले सवाल में किया था, निकाल के देख लेना, यक्स बराबर -5 कामा -2 आएगा। क्या आएगा? -5 कामा -2। ट्राई भी कर लो सिद्ध करके, देखो a plus b equal -7 आना चाहिए, ये -5 और प्लस -2 बराबर -7 करो, -5 -2 इक्वल -7, देखो -7 इक्वल -7, देखो सिद्ध हो रहा है कि नहीं, बराबर आ रहा है ना, आ रहा है ना, करके देख लेना, बहुत अच्छा लगेगा और आ भी जाएगा। इस तरह से आप गुणा वाला भी कर सकते हो, -2 का माइनस जब 7 में गुणा करोगे, सॉरी -2 का -5 में, तो माइनस माइनस प्लस, और 5 का 2 में करोगे 10, मतलब प्लस 10 आ जाएगा। हो गया ना सिद्ध। बाकी इसमें है साथियों आगे गुणनखंड कीजिए, बहुत सारे सवाल हैं होमवर्क के लिए, हम आपको दे दें, उनको आप करते रहना। अगर कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हो। कुछ अजीब सा सवाल होते हैं जो फंसाने लायक होते हैं, उनको भी हम आपको दिखा देते हैं। नोट कर लो जल्दी से फटाफट, फंसाने लायक सवाल क्या है। देखिए बाजार में दो तरह की मूंगफली मिलती है। मूंगफली खाए हो ना आप? एक मूंगफली वो होती है, मूंगफली का दाना मिलता है, मतलब जिसको आप डायरेक्ट लेकर के मतलब खा सकते हो, उसमें ना कुछ छीलना है ना कुछ फेंकना है। एक मूंगफली वो मिलती है जो भूजी हुई होती है, जिसको छील छील के खाना होता है, जो ट्रेन और पे मिलती है, टाइम पास टाइम पास चिल्लाते रहते हैं, है ना। तो पहली को डायरेक्ट आप खा सकते हो, दूसरी को आपको छीलना बनाना होता है। तो ये उसी तरह के दो तरह के सवाल हैं। पहले तो आपने डायरेक्ट वाला कर लिया, जिसको आपने देखा तुरंत हल किया। इसको आपको बनाना है पहले छील उल के, तब आप हल कर पाओगे। बनाओगे कैसे इसको? उस रूप का बनाओगे कि इसमें सूत्र लगा सको, गुणनखंड कर सको। अभी तो कुछ ना होगा। तो इसमें हम कुछ कॉमन निकालेंगे। आप अगर ध्यान से देखो तो कॉमन सी इसमें है, इसमें सी है, इसमें सी है। सी का क्यूब इसमें कॉमन हो जाएगा, बचेगा बी का स्क्वायर प्लस 8BC और प्लस ये 12C का स्क्वायर बचेगा। बात समझ में आई ना? ना समझ में आएगा तो बता देना। कॉमन कैसे होता है ये सब आप जानते हो। अब गुणा करने पर 8 आए और जोड़ने पर 12 आए, ओ सॉरी गुणा करने पर 12 आए, मतलब मल्टीपल करने पर 12 आए और ऐड करने पर 8 आए। ये मल्टीपल करने पर आए और ये ऐड करने पर आए। कोई 2 डिजिट बताओ ऐसा, वो हो जाएगा 6 और 2। जी हाँ, 8 की जगह पर आप 6 प्लस 2 करोगे, ये बाहर से BC plus 12C का स्क्वायर। चूँकि ज़्यादा आप टाइम नहीं है कि हम बहुत ज़्यादा पूछताछ करें आपसे।
है ना। तो ये हो जाएगा c का क्यूब b का स्क्वायर प्लस 6bc और ये प्लस 2bc और प्लस ये 12c का होल स्क्वायर। ठीक, इस तरह से आप इसे हल करोगे तो ये c का क्यूब, इसमें आप कॉमन ले लोगे तो b common हो जाएगा, b plus 6c बचेगा। इसमें आप 2b common लोगे, b कहाँ से होगा जी, इसमें दोनों में c common होगा ना, तो 2c common लोगे तो b plus 6c बचेगा, है ना। अब इस तरह से आपका ये c cube बाहर हो जाएगा और ये b plus 6c एक जगह हो जाएगा और b plus 2c एक जगह हो जाएगा। ये कोष्ठक बंद कर लो, बस गुणनखंड करना था, यही उत्तर हो जाएगा। आप इसको लिख सकते हो आंसर। कोई और सवाल है तो पूछ सकते हो। देखो अजीब सा था ना ये। बाकी एक तरह का इसमें और भी सवाल होता है जो कि हमने आपको शायद बता दिया है पहले से मित्रों। अब अगर आपको लगता है कि कोई और भी गुणनखंड वाले क्वेश्चन आपको सता रहे हैं, नहीं आप कर पा रहे हो, तो उसको आप हमें व्हाट्सएप पे भेज सकते हो। जो भी स्टूडेंट्स क्लास को ज्वाइन किए हैं सैटरडे संडे आप सवाल भेज सकते हैं, जो नहीं ज्वाइन किए वो ज्वाइन कर लें। और आपको बता दें चलते चलते दोस्तों कि अगर आपने अभी तक PVR study Allahabad channel को यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें, जिससे आपको अगली अपडेट मिल सके। और डेली क्लास के लिए, मैथ सीखने के लिए आप इस WhatsApp नंबर को नोट कर लें। WhatsApp पर आपको सारी क्लासें भेजी जाएंगी, उसके लिए आपको 549 रुपये WhatsApp service charge payment करना होगा। फिर आपको WhatsApp पर सारी क्लास दिया जाएगा, मतलब उपलब्ध कराई जाएगी, चलेगी यूट्यूब पर ही। और अगर आप इसको नहीं करना चाहते हो तो आप यूट्यूब पर ही देखते रहो बिल्कुल फ्री में। और आपको बता दें ये नंबर जो आप लिखे हैं ना ऊपर, ये गूगल पे का और फ़ोन पे का भी नंबर है। आप किसी भी तरीके से पेमेंट करके इसी WhatsApp नंबर पर रसीद का स्क्रीनशॉट, यानी कि जो रिसिप्ट होगी उसका सक्सेसफुल पेमेंट का रसीद स्क्रीनशॉट भेज देना है। फिर आपको आधे घंटे के अंदर क्लास उपलब्ध कराई जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को इन्हीं बातों के साथ। जय हिंद। अगर आप सीखना चाहते हैं तो ज्वाइन कर लें, अन्यथा यूट्यूब पर बीच बीच में देखते रहें बिल्कुल मुफ्त में। ऐसे ही को आपको कुछ भी नहीं पे करना है, लेकिन पूरा क्लास आप तभी पाएंगे जब आप ज्वाइन करेंगे। चलते हैं, फिर अगली क्लास में मिलेंगे। इस क्लास को लाइक करके जाइएगा और सुबह 6 बजे से आपकी अगली क्लास उपलब्ध होगी, 6:30 बजे से भी होगी, 7 बजे, 7:30 बजे और 8 बजे से भी क्लास होगी। बहुत सारी क्लास हैं अभी, यूट्यूब पर देखिएगा जो मिलें।